नमस्कार जेहन दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिभा ओनलाइन क्लासेश में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे most important questions जो की इंडियन आर्मी की सभी traits चाहें वो soldier, gd, clerk, technical, nursing assistant या फिर traitsman हो सभी में दोस्तो जो repeatable questions हैं काफी बार आपके exam से में repeat होते रहते हैं उन में से दोस्तो मैं आपको 15 questions लेकर आया हूँ तो यह बहुत ही important question है, वीडियो को last तक देखते रहिएगा क्योंकि आपने एक भी question अगर miss किया तो हो सकता है दोस्तो वही question आपके exam में आपको देखने को मिल जाए तो चलिए ज़्यादर समय ना लेते हुए, start करते हैं आज की वीडियो question number 1 की तरफ चलते हैं दोस्तो question number 1 है दोस्तो, काफी अच्छा question है, repeatable question है राष्टरपती सासन के दौरान, राज का प्रमुक्स सासन संचालक कौन होता है, ठीक है option से आपके मुक्यमंतरी, प्रधानमंतरी, राजपाल या फिर उच्छी नियायलक के मुक्यनियादी तो आपको बताना है कि जब किसी भी राज में राष्टरपती सासन लगता है, तो उस राज का जो प्रमुक्स सासन संचालक होता है, वो कौन होता है तो दोस्तो, question number 1 का right answer होगा आपका option C, राजपाल, ठीक है राष्टरपती सासन के दौरान में जो राज की सासन का जो संचालक होता है, वो कौन होता है राजपाल होता है, चलिए, अगले question के तरफ चलते है, question number 2 लोगसभा के प्रिथम अध्यक्ष कौन थे, दोस्तो, काफी repeatable question है इस question को मैंने बहुत बार आपके exams में repeat होते हुए देखा है, ठीक है तो लोगसभा के प्रिथम अध्यक्ष कौन थे, options हैं, मोतिलाल नहरू, सरदार हुकम सिंग, गणेश बासुदेब मावलांकर और बियार अंबेटकर तो यहाँ पर confuse नहीं होना, आपके exam में गणेश बासुदेब मावलांकर या फिर जीबी मावलांकर लिखा हुए भी आ सकता है तो question number two का right answer कौन सा होगा, आपका option C, जीबी मावलांकर, यानि की, गणेश बासुदेब मावलांकर लोगसभा के प्रिथम अध्यक्ष थे कि भारत का सबसे बड़ा जल प्रिपात कौन सा है, भारत का सबसे बड़ा जल प्रिपात है दोस्तो, जोग जल प्रिपात ठीक है, और ये किस राज में इस्तित है, ये आपको बताना है, तो question number three का option से आपके आंधर प्रिदेश, उत्तर प्रिदेश, केरल या फिर करनाटक तो question number three का right answer होगा, आपका option D, करनाटक, जोग जल प्रिपात जो है दोस्तो, भारत के करनाटक राज में इस्तित है, और ये भारत का सबसे उंचा जल प्रिपात है, ठीक है, question number four, बहुत ज़्यादा important question, ठीक है, चाहें Indian Army के आप किसी भी trade की तेहरी कर रहे हैं, ये question बहुत important है, Indian Military Academy, यानि कि IMA कहां पर इस्तित है, तो आपके question में दोस्तो, paper में IMA की full form भी आ सकती है, और इसकी location ये इस्तित कहां पर ये भी आ सकता है, तो दोस्तो, IMA कहां पर इस्तित है, देहरादून, खलगवासला, दिल्ली, या फिर बेलिंग्टन, तो Indian Military Academy दोस्तो, IMA की full form ह होती है, जहां पर officers की training कराई जाती है, और ये दोस्तो, भारत के उत्राखंड राज के देहरादून में इस्तित है, ठीक है, तो question number 4 का right answer क्या होगा, option A, question number 5 है, दोस्तो, हमारा, काफी अच्छा question है, ये भी, डेंगू बुखार किस कारण से होता है, options है, बिसाडू, जीब रहेगा, चलिए, अगले question के तरफ चलते हैं, दोस्तो, question number 6, question number 6 है, हमारा, मल्यालम किस राज की पिर्मुख भासा है, options है, असाम, तमिलनाइडू, करनाटक, या फिर केरल, ठीक है, तो question number 6 का दोस्तो, right answer होगा, आपका option D, केरल, मल्यालम जो है भी भारत के, केरल राज की पिर्मुख भासा है, question number 7 है, दोस्तो, आपका, rovers cup का संबंद किस खिल से, बहुत important question है, दोस्तो, सभी के सभी, मुझे हर question में यह बोलने की जरूरत नहीं पढ़नी चाहिए, कि यह important question है, क्योंकि दोस्तो, इस वीडियो मेंने जितने भी question लिये हैं, 15 questions हैं इस वीडियो में सभी के सभी, repeatable question है, और बहुत important question है, तो rovers cup का संबंद किस खिल से है, options है, cricket, football, hockey, table tennis, तो दोस्तो, rovers cup का संबंद किस खिल से है, footwall से, तो यहाँ पर question number 7 का right answer option भी रहेगा आपका, question number 8 की तरफ चलने से पहले, आप सभी से एक छोटी सी request होगी, कि वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक जरूर करने, question number 8 है हमारा, भारत में सबसे उचा बांद कौन सा है, option से आपके, सरदार, सरोबर बांद, हीरा कुंड बांद, टेहरी question number 8 का दोस्तो, right answer होगा, option C, टेहरी बांद, भारत का सबसे उचा बांद कौन सा है, टेहरी बांद, जो की उत्तरा खड़ में भागी रहती नदी पर इस्तित है, question number 9 है दोस्तो, टाइफाइट सरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, options है, फेंफडे, तंत्र का तंत्र, आथ या फिर स्वास नगी, तो question number 9 का right answer होगा, option C, टाइफाइट जो है दोस्तो, वो हमारे सरीर के आथ के लिए जो है बो प्रभावित करता है, अगला question है, question number 10, किसे भविस्ट का इनन कहते हैं, options है, hydrogen, helium, lithium या फिर oxygen, तो दोस्तो, भविस्ट का इनन कहा जाता है, hydrogen के question number 11, question number 11 है दोस्तो, केंदरी औसिदी अनसंदान संस्थान, ठीक है? All India Institute of Medical Sciences की बाद यहाँ पर नहीं हो रही है, यहाँ पर हो रही ही दोस्तो, केंदरी औसिदी अनसंदान संस्थान, ठीक है? तो केंद्री औसधी अनसंधान संस्थान कहां पर इस्तित है? आप्शन से आपके दिल्ली, देहरादून, लखनौ या फिर बुलन सहर तो question number 11 का दोस्तो आपका right answer होगा option C लखनौ ठीक है? औसधी अनसंधान संस्थान जो है वो उत्तर प्रदेश के लखनौ में है options हैं दिल्ली, कोलकाता, चित्तोलगर और चेन नई तो question number 12 का दोस्तो right answer होगा आपका option C चित्तोलगर ठीक है? विजे स्थान कहां पर है? राजस्थान के चित्तोलगर में इस्थित है अगले question की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूँ दोस्तो आज से मैं आपके लिए इसी क्रम में आपको मैं daily video लेकर आता रहूँगा जिसमें हम 500 questions आपके लिए discuss करेंगे और मैं guarantee देता हूँ आपकी general knowledge और science 30 number के जो आपके question है वो आपके इसी paper में से जो है दोस्तो वो आना है ठीक है? मलब 30 questions आपके 60 number के इनी 500 questions में से आना है तो आप हमारी channel पर कम से कम एक मेने तक पढ़के देख लीजिए और उसके बाद में आप अपना paper देना आपके 30 number की guarantee मैं ले सकता हूँ तो रक्त समूं की खोज किसने की थी? ओप्संस हैं बिलियम हारवे, लिवेन हाग, मैकुलम और लेंड इस्टीनर दोस्तो रक्त समूं की खोज की थी लेंड इस्टीनर ने ठीक है? चलिए अगला question है हमारा question number 14 और एक बार मैं आपको फिर से बता दूँ कि यह जो 500 questions होंगे वो पिछले years के repeated questions होंगे मतलब पिछले years के जो papers हैं आपके last years के करीब last 5 साल के papers के जो चुनिंदा question हैं काफी बार repeat हुए हैं वही questions मैं आपको कराऊंगा, ठीक है? तो question number 14 का right answer, sorry question number 14 है हमारे राश्ट्री धोज में केसरी रंग किसका प्रतीक है? options हैं, साहस और बलिदान, समरिद्धिका, सांतिका या फिर इन में से कोई नहीं तो दोस्तों, जो केसरी रंग है वो साहस और बलिदान का प्रतीक होता है ठीक है? अगला question है हमारा question number 15 इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह है इस question paper की दोस्तों answer की और इस question paper के लिए आप जो इसकी pdf file है इसको बिल्कुल free में हमारे telegram channel जिसका link इस वीडियो की description में दिया गया है वहाँ से आप download कर सकते हैं question number 15 है लोगसभा का कारेकाल कितना है options है 4 वर्स, 5 वर्स, 6 वर्स या फिर 7 वर्स question number 15 का right answer option B होगा लोगसभा का दोस्तों जो कारेकाल होता है वो 5 साल का होता है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस एतना ही उम्मिद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आयए तो वीडियो को like कर देना और अगर channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना ठीक है तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहिन जैवारत